Hello friends, welcome back to Darpan Boutique. तो कैसे हैं आप सभी? आज मैं आपको बताने वाली हूं कि लेडीज पैंट जो स्ट्रेट पैंट होती है वो आप कैसे बनाएं। लेडीज पैंट आप बिल्कुल आसानी से घर में बना सकते हैं। अगर आप बिगनर्स भी हैं और आपको कुछ भी नहीं आता है तो भी आप इस पैंट को इस वीडियो को देखकर आसानी से बना सकते हैं। और मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से स्टेप बाय स्टेप सिखाऊंगी ताकि आप लोग बिल्कुल आसानी से बनाना सीख जाएं। और फ्रेंड्स, अगर आप बिगनर्स हैं तो आप लोगों को प्रॉब्लम आती है measurement में। आप लोगों को पता नहीं होता है कि कौन कौन से measurement लेने हैं और कहाँ पे एग्जैक्ट लेना है आपको। तो आप लोगों को मैं बताऊंगी कि खुद से खुद का measurement आपको कैसे लेना है और आपको अपने पैंट की कटिंग किस तरह से करनी है। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले ले लेना है आपको इंची टेप और इसको आपको रखना है वहां पर जहां से आपको अपनी पैंट पहननी है। मुझे अपनी पैंट यहाँ से पहननी है तो बिल्कुल मैंने एग्जैक्ट यहीं पर रख लिया है, यहाँ से रख लिया और जाएंगे नीचे। तो इसकी लेंथ रखने वाले हैं हम 34 इंच। 34 क्यों रख रहे हैं? क्योंकि हमें चाहिए ये एंकल लेंथ, हमें फुल लेंथ नहीं चाहिए, इसलिए हम इसको 34 रखने वाले हैं। अगर आपको फुल लेंथ चाहिए तो आप बड़ी भी रख सकते हैं, पर ज़्यादातर जो स्ट्रेट पैंट होती है वो एंकल लेंथ बहुत सुंदर लगती है, इसलिए हम इसकी लेंथ एंकल रखने वाले हैं। तो आपको कितना एंकल करना है ये आप कैसे समझेंगे? ऐसे अगर आपकी सलवार की लंबाई 37 इंच है तो आप उसमें से 2 से 3 इंच छोटा कर लेंगे अपने Trouser Pant को, तो आपका हो जाएगा एंकल लेंथ Trouser Pant. तो मेरी सलवार की लंबाई आती है 37 इंच, तो मैंने इसको 3 इंच छोटा 34 इंच का बनाएंगे हम। तो लंबाई का नाप लेने के बाद अब हम लेंगे बॉटम का नाप। बस आपको लेंथ के ही measurement में किसी की हेल्प लेना पड़ेगी, बाकी आप खुद से ले सकते हैं। तो आपको इस तरह से बैठ जाना है और इस तरह से ले लेना है। ये देखिए, तो हम लेने वाले हैं इसको थोड़ा सा लूज, क्योंकि ये हमें स्ट्रेट पैंट चाहिए इसलिए। तो हम रखेंगे इसको 11 इंच का, क्योंकि 11 इंच पैर में से आसानी से निकल जाएगा। ये देखिए यहाँ से। अब हमें लेना है थाइस का measurement. तो इसको हम थोड़ा सा लूज रखेंगे, एकदम फिक्स नहीं रखने वाले हैं। फिक्स अगर लेंगे तो आएगा 18 इंच, पर हम रख रहे हैं इसको 20 इंच। ये देखिए, क्योंकि इतना एकदम सही रहेगा। अब आपको लेना है कमर का measurement. जहाँ से आपने पहले पकड़ा था इंची टेप को कि आपको यहाँ से लंबाई चाहिए, यहीं से बिल्कुल आपको कमर का measurement लेना है। तो हमारी कमर आ रही है, कमर आपको एकदम फिक्स लेना है, ज़्यादा लूज़ नहीं लेना ना ज़्यादा टाइट लेना है। तो हमारी कमर आ रही है 30 इंच। इसके बाद आपको यहीं से थोड़े से नीचे जाना है और हिप का measurement लेना है यहाँ पे, एग्जैक्ट यहाँ पर। तो यहाँ पर आ रहा है हमारा 36 इंच। तो इसमें आपके सिर्फ 5 measurement लगने वाले हैं। सबसे पहले लंबाई का, बॉटम, थाइस, कमर एंड हिप। 5 measurement से आप आसानी से इस Trouser Pant की कटिंग एंड स्टिचिंग कर सकते हैं। तो प्लीज़ फ्रेंड्स, आप लोग कोई भी ये कमेंट करके मत बोलना प्रीति ये वाले साइज़ का कटिंग करना बता दो, कहीं वो वाले साइज़ का कटिंग करना बता दो। मैं जो ट्रिक आपको बता रही हूँ, इस ट्रिक से सभी लोग अपने अपने साइज़ का Trouser Pant cutting करना आसानी से सीख जाएंगे। बस आपको इसके लिए वीडियो को ध्यान से और बिना स्किप करे देखना होगा। तो चलिए करते हैं कटिंग करना स्टार्ट। तो अब बात करते हैं फैब्रिक की। तो हमने लिया है 2 मीटर फैब्रिक। अगर आपकी पैंट की लंबाई ज़्यादा है, मान लीजिए 38 है या 40 इंच है, तो आप फैब्रिक 2.25 मीटर ले लीजिए। और अगर आपके पैंट की साइज 34, 35, 36 इंच है तो आराम से 2 मीटर में बन जाएगा। हमारा फैब्रिक है पूरा 100 सेंटीमीटर, हमारे फैब्रिक की विड्थ है 40 इंच।
तो सबसे पहले हमें इस कपड़े को यहाँ से एक को हटा देना है और सिंगल फैब्रिक ले लेना है। और ये फैब्रिक हमारा यहाँ से सीधा है, सीधा फैब्रिक लिया और इसको हमने यहाँ से फोल्ड कर दिया। और फ्रेंड्स ये जो फैब्रिक है हमारा, ये हमने लिया है क्रैप का फैब्रिक। और फ्रेंड्स आप Trouser Pant बनाने के लिए किसी भी टाइप का फैब्रिक ले सकते हैं। सभी टाइप के फैब्रिक में से Trouser Pant अच्छे से बन जाती है और रहती भी कंफर्टेबल है। बस आप एक ही फैब्रिक से मत बनाइएगा, वो है रियॉन का फैब्रिक, क्योंकि रियॉन के फैब्रिक में से जो आपकी नीज होती है वो बाहर निकल के दिखने लगती है, ऐसे फैब्रिक बाहर आ जाता है तो वो अच्छा नहीं लगता है। तो अब आपको कपड़े पे यहाँ पर नाखून लगा देना है। इसके बाद आपको कपड़े को सीधा करने की एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है। इसके बाद अब हम लगाएंगे लंबाई का निशान। यहाँ पे ऊपर साइड कमर पे बेल्ट की पट्टी हम अलग से ऐड करेंगे, तो इसलिए यहाँ पर हम एक इंच इंची टेप को ऊपर छोड़ देंगे। एक इंच इंची टेप को हमने छोड़ दिया है। और अब जाएंगे हम नीचे की साइड। हमारी लंबाई है 34 इंच की, तो 34 इंच पर फिक्स निशान लगा देंगे। अब इसी लाइन के पास से नीचे साइड हम ढाई इंच पर निशान लगाएंगे। ये हमारा बॉटम को फोल्ड करने के लिए निशान है। सीधी लाइन ड्रॉ कर देंगे दोनों निशानों के ऊपर से। इसके बाद चाहिए हमें अपने कमर का measurement. तो कमर है हमारी 30 इंच की, 30 का कर लेंगे चौथाई भाग। 30 का चौथाई भाग करेंगे तो आएगा साढ़े सात इंच। यहाँ से इंची टेप को रखना है, साढ़े सात इंच पर निशान लगा देना है। साढ़े सात इंच पर निशान लगाने के बाद इसमें हमें ढाई इंच प्लस कर देना है। तो ये हमने ढाई इंच प्लस कर दिया। ढाई इंच प्लस करने के बाद ये टोटल हो गया हमारा दस इंच का। तो दस का आधा लेंगे हम, दस का सेंटर देखेंगे तो दस का सेंटर आएगा हमारा पाँच इंच पे। सेंटर का निशान लगाने के बाद यहाँ से इस सेंटर के निशान के ऊपर से इंची टेप को रखना है पौने एक इंच पे, एक में दो पॉइंट कम, पौने एक इंच निशान इस साइड लगाएंगे और पौने एक इंच निशान इस साइड लगाएंगे। ये देखिए दोनों निशान मिलाकर हो जाएंगे हमारे डेढ़ इंच। डेढ़ इंच ये हो गया और आधे इंच सिलाई का हमारा यहाँ पर चला जाएगा, आधे इंच सिलाई में, ऐसे कि डेढ़ इंच हमारा यहाँ का और आधे इंच सिलाई में यहाँ का तो हो गया दो इंच और आधे इंच सिलाई में यहाँ का, इसलिए हमने यहाँ पर ढाई इंच का फैब्रिक बढ़ाकर एक्स्ट्रा रखा था। कमर का निशान लगाने के बाद अब हमें लगाना है क्रॉच एरिया का निशान। क्रॉच एरिया का निशान लगाने के लिए हमें चाहिए हिप का measurement. तो हिप साइज है हमारा thirty six inch. Thirty six inch को कर देंगे हम फोर से डिवाइड, तो आ जाएगा हमारा नौ इंच। नौ इंच में हमें दो इंच प्लस कर लेना है तो आ जाएगा ग्यारह इंच। तो सभी सभी को अपने साइज में दो इंच प्लस करना है। अगर आपका साइज बहुत ही ज़्यादा है तो आप ढाई से तीन इंच प्लस कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा साइज में। तो यहाँ से हमें एक इंच इंची टेप को ऊपर छोड़ देना है बेल्ट का, और क्रॉच एरिया निकला हमारा ग्यारह इंच पे, तो ग्यारह इंच पे निशान लगा देंगे। अब हमें लगाना है थाइस की फिटिंग। तो थाइस का नाप था हमारा बीस इंच, बीस का आधा हो जाएगा दस इंच, तो यहाँ पर हमें दस इंच पे निशान लगा देना है। तो ये दस इंच पे निशान लगाने के बाद इसका हम सेंटर देखेंगे तो दस इंच का सेंटर आएगा हमारा पाँच इंच पे, ये हमारा पाँच इंच हो गया। यहाँ का सेंटर पाँच, तो यहाँ पर भी हमें सेंटर का निशान लगाना है पाँच इंच पे, और यहाँ से लेके पूरे ऊपर तक एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देंगे।
तो सेंटर की लाइन ड्रॉ करने के बाद जितने भी हमने मेजरमेंट लिए थे उसमें से सारे यूज़ हो चुके हैं, बस बचा है एक ही मेजरमेंट, वो था बॉटम का, तो वही हमने यूज़ नहीं किया, वो भी कर लेते हैं। तो हमारा बॉटम का नाप आया था 11 इंच, तो 11 का हमें यहाँ पर लगाना है आधा, तो 11 का आधा हो जाएगा हमारा साढ़े पाँच इंच। साढ़े पाँच इंच हमें यहाँ पर निशान लगाना है, तो साढ़े पाँच इंच का भी कर लेंगे आधा, तो आ जाएगा हमारा पौने तीन इंच। पौने तीन इंच निशान लगाएंगे हम इस साइड और पौने तीन इंच निशान लगाएंगे हम इस साइड, और दोनों मिला के हो जाएगा हमारा साढ़े पाँच इंच। अब हमें राउंड वाला स्केल लेना है और इस वाले निशान को इस वाले निशान से मिलाते हुए इस तरह से स्केल को रखना है। ये देखिए कि दोनों निशान आपस में मिलना चाहिए और इस तरह से लाइन ड्रॉ कर देंगे। ये जो हमारा क्रॉच एरिया है, यहाँ पर पहले आप सीधी लाइन ड्रॉ कर लीजिए। अब आपको इस वाले निशान को इस वाले निशान तक मिलाना है इस तरह से। यहाँ से लिया, इसको इधर से उठाया और यहाँ पर रख दिया, और इस वाले निशान को और इस वाले निशान को देखते हुए इस तरह से स्केल को रखना है और लाइन ड्रॉ कर देनी है कुछ इस तरह से। ये वाले दोनों निशान लगाने के बाद यहाँ से इंची टेप को रखना है साढ़े चार इंच पर, और साढ़े चार इंच पर हम इस तरह से निशान लगाएंगे। यहाँ पर हमारी टक्स बन जाएगी, इस साइड भी और नीचे साइड भी। अब हमें रखना है यहाँ से स्केल को और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। अब हमें करना है यहाँ पर गोलाई, तो हमारा निशान आ रहा है ये अभी सीधा, तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ से आधे इंच कर लीजिए अंदर और आधे इंच बाहर साइड तक हम इसकी गोलाई कर देंगे कुछ इस तरह से। वैसे तो फ्रेंड्स आपका ये वाला मेजरमेंट बाहर आएगा और कमर का मेजरमेंट थोड़ा अंदर आएगा, तो आपकी आसानी से गोलाई हो जाएगी। अगर आपका बराबर आता है तो आप अंदर से आधे इंच, आधे इंच अंदर से कर लीजिए गोलाई। अब इन्हीं निशानों के ऊपर से कटिंग कर देंगे और हमें इन निशानों के ऊपर से ही कटिंग करनी है। एक कट हमें यहाँ पर लगाना है, एक कट यहाँ पर, और एक कट लगाएंगे हम इस साइड और एक लगाएंगे इस साइड। यहाँ से इतना ये हमारा फोल्ड हो जाएगा और यहाँ से दोनों कट के बीच में से हमारी टक्स बन जाएगी इतनी बड़ी। तो ये टक्स के निशान हमारे पीछे साइड भी आ जाएंगे इस कट की वजह से। अब इसको हटा देना है और इस कपड़े को आगे बढ़ाना है। इस फैब्रिक को आगे बढ़ाने के बाद फ्रंट वाले पार्ट को हमें इसके ऊपर रख देना है। यहाँ से तो बिल्कुल बराबरी से मिलाकर रखेंगे। यहाँ से ऊपर कमर वाली साइड से इसको हमें ढाई इंच नीचे से रखना है, यहाँ से रखना है। इसको हमने यहाँ से ढाई इंच नीचे रख लिया। अब हमने ये जो क्रॉच एरिया पे निशान लगाया था इस लाइन को करना है लंबा। लंबा करने के बाद यहाँ से इंची टेप को रखेंगे, यहाँ पर लगाएंगे हम दो इंच पे निशान, दो दो इंच पे निशान लगाते जाएंगे। अब इसको हम यहाँ से मिलाएंगे सीधा और यहाँ से करेंगे हल्की सी गोलाई। यहाँ से हमने दो दो इंच निशान बढ़ा के लगा लिया, यहाँ से भी हमें दो दो इंच पे निशान लगाना है बढ़ता हुआ। ये जो हमारी लाइन है यहाँ से हमें रखते जाना है इंची टेप को और दो दो इंच पे निशान लगाते जाना है। फिर से राउंड वाला स्केल लेंगे और इस वाले निशान को इससे मिला देंगे और यहाँ पर भी एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देंगे।
अब हमें यहाँ से स्केल को रखना है। ये जो हमने क्रॉच एरिया के पास दो दो इंच बढ़ा के निशान लगाया ये वाला, और ये जो हमने ढाई इंच ऊपर निशान लगाया ये वाला, ये वाले निशान को हमें यहाँ से, ये जो कट है हमारा यहाँ तक मिलाना है इसको इस तरह से तिरछे में। ये देखिए कुछ इस तरह से। तो फ्रेंड्स I hope आपको क्लियर हो गया हो कि बैक पार्ट में क्या क्या बढ़ा के लगाना। मैं आपको एक बार और समझा देती हूँ। सबसे पहले तो हमें फैब्रिक यहाँ से कमर के पास से ऊपर से हमें ढाई इंच फैब्रिक बड़ा रखना है। इसके बाद हमें यहाँ से स्टार्ट करना है, यहाँ से लेके पूरे नीचे तक दो दो इंच फैब्रिक इस साइड से एक्स्ट्रा रखना है। बस इसमें यही अलग करना है, बाकी कुछ अलग नहीं करना है। अब इन्हीं निशानों के ऊपर से कटिंग कर देना है। यहाँ से तो हमने दो दो इंच फैब्रिक एक्स्ट्रा रखा है, पर यहाँ से हमें बिल्कुल बराबरी से कटिंग करना है, कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं रखना है। तो बैक पार्ट की भी कटिंग हो गई। अब हमें यहाँ पर कट लगा देना है। ये हो गया हमारा बॉटम को फोल्ड करने का कट, इसको यहाँ से हटा देंगे। अब हमें देखना है कमर, आगे के कमर के लिए पट्टी निकालेंगे और पीछे के कमर के लिए पट्टी निकालेंगे। तो ये हमारे पास बहुत सारा फैब्रिक बच गया है, इसी में से हम ये पट्टी निकाल लेंगे। तो यहाँ पर जो हमें पट्टी लगेगी वो आएगी हमारी सवा इंच की रेडी। तो सवा इंच इस साइड का और सवा इंच इस साइड का, तो हो जाएगा हमारा ढाई इंच, और आधे आधे इंच ऊपर नीचे दोनों साइड सिलाई का तो हो जाएगा साढ़े तीन इंच। तो इसमें से हमें साढ़े तीन इंच की पट्टी कट करना है। तो ये वाला जो फैब्रिक बचा है इसके ही नाप का है ये, तो इसी में से हम साढ़े तीन इंच चौड़ी पट्टी कट कर लेते हैं। तो ये पट्टी हो गई हमारी बैक साइड के लिए। इसी की जैसे हमने ये वाली पट्टी भी निकाल ली है, इसकी चौड़ाई भी हमने साढ़े तीन इंच रखी है और इसकी लंबाई ये फ्रंट वाले के नाप से है। तो दोनों साइड की पट्टी हमारी निकल गई हैं। बेल्ट की पट्टी निकलने के साथ ही आगे बेल्ट और पीछे इलास्टिक वाले Trouser Pant की कटिंग कंप्लीट हो चुकी है। तो चलिए अब करते हैं इसकी स्टिचिंग। अगर आपको कटिंग समझ में आई और पसंद आई तो जल्दी जल्दी वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो स्टिचिंग करने के लिए ये जो हमारा फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट है, इसके क्रॉच एरिया में यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई लगा देंगे दोनों में। इस वाले में भी यहाँ से लेके यहाँ तक और यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक और यहाँ से लेके यहाँ तक, दोनों में हमने सिलाई लगा दी है। अब ये जो गोलाई है इसमें हमें इस तरह से तिरछे कट लगा देना है। अब इसको हमें यहाँ से बीच में से ओपन कर देना है और ये जो मार्जिन है इसको किसी भी एक साइड करेंगे और इसके ऊपर लगा देंगे पॉइंट की सिलाई, और ऐसे ही हम बैक पार्ट के ऊपर भी लगा देंगे पॉइंट की सिलाई। तो दोनों ही पार्ट के क्रॉच एरिया पर हमने पॉइंट की सिलाई लगा दी है। अब ये जो फ्रंट पार्ट है इसमें ये जो हमने निशान लगाए थे इन दोनों निशानों को इस तरह से आपस में मिलाना है और यहाँ से लेके यहाँ तक इसमें टक्स बना देनी है और ऐसी टक्स हमें इस साइड भी बनाना है। यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई लगा दी और ये देखिए टक्स हमारी कुछ इस टाइप से आ गई। तो इसी के जैसे हमने इस साइड की टक्स को भी बना दिया है। तो दोनों साइड की टक्स बनाने के बाद अब हमें लगाना है यहाँ पर बेल्ट। तो हम देख लेते हैं अपनी कमर। तो कमर है हमारी तीस इंच की, तीस कमर है, तीस का कर लेंगे आधा, आधा हो गया हमारा फ्रंट साइड का और आधा रहेगा बैक साइड का। तो तीस का आधा करेंगे तो आ जाएगा हमारा पंद्रह इंच। तो हमें यहाँ पर बेल्ट लगाना है, वो लगाना है पंद्रह इंच का।
तो हमें कट करना पड़ेगा इसको 16 इंच का। ये देखिए, ये हमने ले लिया 16 इंच का। 15 इंच का बेल्ट हमें रेडी चाहिए तो हम 16 इंच का कट कर लेंगे, क्योंकि आधे इंच सिलाई में यहाँ पर दबेगा और आधे इंच यहाँ पर दबेगा, तो बन के आ जाएगा तैयार 15 इंच का। 30 का आधा 15 इंच का बेल्ट तो हमने ले लिया है। अब पीछे का 15 इंच जो बच गया है उसकी लेना है हमें इलास्टिक। तो इलास्टिक हमको चाहिए जो भी हमारी कमर रहती है, जैसे कि हमारी कमर है 15 इंच आधे में पीछे साइड की, तो उसमें से हमें हमेशा 3 इंच माइनस करके इलास्टिक लेना रहती है। तो हमने इलास्टिक ले ली है 15 में से 3 माइनस करके 12 इंच की, और आधे आधे इंच दोनों साइड का सिलाई मार्जिन हो जाएगा, तो हमने इसको 13 इंच का कट कर लिया है। तो अब हमें आगे साइड बेल्ट और पीछे साइड इलास्टिक को अटैच करना है। तो सबसे पहले हम करेंगे इलास्टिक अटैच। तो हमने ये दो पट्टियाँ कट की थी, तो ये फ्रंट पार्ट की पट्टी है, ये है इलास्टिक की पट्टी। इसको लेना है, यहाँ से लगाना स्टार्ट करेंगे, यहाँ से सिलाई लगाते जाएंगे और यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक सिलाई लगा देंगे। यहाँ से लेके यहाँ तक हमने सिलाई लगा दी है। इसके बाद इस पट्टी को इस तरह से पलटना है और लास्टिक को लेना है और ये जो मार्जिन रहेगा इसको करेंगे ऊपर साइड और लास्टिक को रखेंगे यहाँ पर। इस पट्टी को पलट देंगे और आधे इंच मार्जिन इसमें से अंदर कर देंगे। यहाँ पर पहले सिलाई लगाएंगे, फिर यहाँ से लेके यहाँ तक इस लास्टिक को इसके अंदर अटैच करेंगे। बस हमें इस सिलाई को लगाने में यही ध्यान रखना है कि लास्टिक के ऊपर सिलाई अभी नहीं आनी चाहिए। यहाँ पर लास्टिक कम पड़ेगी तो इस तरह से आपको खींच देना है, लास्टिक को खींच के बाहर निकाल लेना है, तो मार्जिन यहाँ पर इकट्ठा हो जाएगा। बिल्कुल कॉर्नर तक नहीं ले जाना मार्जिन को, यहीं पे इकट्ठा करना है। यहाँ पर भी हमें लास्टिक के ऊपर आड़े में सिलाई लगा देना है। जो भी एक्स्ट्रा रहेगा इसकी कटिंग कर देना है। सिर्फ फैब्रिक की, इलास्टिक को बिल्कुल नहीं काटना है, क्योंकि इलास्टिक तो हमने फिक्स ही ली थी। इलास्टिक अटैच कर देना है। अभी इसको खींच के इसके ऊपर सिलाई बाद में लगाएंगे हम, पहले आगे का बेल्ट अटैच करेंगे। तो ये जो हमारी बेल्ट की पट्टी है इसको हमें लेना है, इसको खोल देना है और इसको यहाँ पर रखेंगे और यहाँ पर इसको प्रेस लगाकर अटैच कर देंगे और इस वाले मार्जिन को यहाँ पर पलट देंगे। इसको अटैच करने के बाद यहाँ से इसको पलट देना है, टाइट करना है इसको और यहाँ पर भी प्रेस लगा देना। अब इसमें हमें यहाँ पर इतना मार्जिन रखना है 1 सेंटीमीटर, और यहाँ से लेके यहाँ तक कटिंग कर लेंगे बराबरी से। तो यहाँ पर हमने 1 सेंटीमीटर मार्जिन रख के कटिंग कर दी है और इसके बराबरी से हमने यहाँ पर पेन से एक निशान लगा दिया है। अब हमें लेना है फ्रंट पार्ट और इसको लेना है हमें बैक साइड से, मतलब रॉन्ग वाली साइड से लेना है। ये जो हमारी पट्टी है इसको इस तरह से रखना है, यहाँ पर, यहाँ पर इस तरह से रखेंगे। ये दोनों साइड की जो टक्स है इनका मार्जिन या तो अंदर साइड कर दीजिए या बाहर साइड कर दीजिए, दोनों का सेम रखना है। और इस पट्टी को यहाँ पर रखेंगे और ये जो हमने लाइन खींची है इसी के ऊपर से सिलाई लगा देंगे। इसी लाइन के ऊपर से सिलाई लगाने के बाद इसको हमें इस साइड पलटना है और ये जो मार्जिन रहेगा इसको इसके ऊपर अटैच करने की एक सिलाई लगा देनी है।
इसके बाद इसको पलट देंगे और इसके ऊपर लगाएंगे पॉइंट की सिलाई और इसको अटैच करेंगे। और इसको यहाँ से बिल्कुल टाइट रखना है, फैब्रिक नहीं होना चाहिए, आपका बकरम आना चाहिए यहाँ पर। पॉइंट की सिलाई लगाकर इसको अटैच कर दिया। एक पॉइंट की सिलाई हम यहाँ पर भी लगा देंगे। तो पॉइंट की सिलाई लगने के साथ ही आगे का बेल्ट लग के हमारा रेडी हो गया है। अब इसको हमें सीधा करके ही रखना है और ये जो बैक पार्ट है हमारा, इसको रख लेना है उल्टा करके इसके ऊपर। अब ये जो लास्ट है ना, इस पे सिलाई हम बाद में लगाएंगे, पहले हम इसको यहाँ से बराबरी से मिलाएंगे और यहाँ से पक्की सिलाई लगाएंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई लगाकर इसको अटैच कर देंगे, यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक। इसमें हमने सिलाई लगा दी है, इसको हमें यहाँ से इस तरह से खोल देना है। इसका मार्जिन हमें पीछे साइड करना है और यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक इस पे लगा देनी है हमें पॉइंट की सिलाई। तो यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक हमने पॉइंट की सिलाई इस पे लगा दी है। अब हमें करना है इस साइड वाले पार्ट को अटैच, तो इसको लेना है हमें, इसको भी हमें इसी तरह से रख देना है यहाँ पर मिलाकर और यहाँ से लेके पूरे नीचे तक सिलाई लगा देंगे। यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक हमने इस साइड भी सिलाई लगा दी है। अब इसके ऊपर भी हमें पॉइंट की सिलाई लगाना है, तो किस तरह से लगाना है, इसको इस तरह से हम पहले खोल देंगे और पहले लगाएंगे हम यहाँ पर सिलाई। इस मार्जिन को हमें पीछे साइड करना है, इलास्टिक की साइड, और इसके ऊपर लगाना है बूट की सिलाई। इस तरह से इस मार्जिन को यहाँ पर पूरे में फैला देना है, ऐसे खींच के, ये देखिए खींच के पूरे में मार्जिन को हमने फैला दिया। एक सेंटीमीटर का गैप रखते जाएंगे और लास्ट के ऊपर इस तरह से सिलाई लगाएंगे। यहीं से हमें एक सेंटीमीटर नीचे जाना है और इसी तरह से एक सिलाई और लगा देनी है। अब यहाँ से हमें जाना है और नीचे साइड जाते हुए मार्जिन को बैक साइड करते जाएंगे और इसके ऊपर भी पॉइंट की सिलाई लगाएंगे। तो आगे बेल्ट और पीछे इलास्टिक लग के रेडी हो गई है। अब हमें करना है बॉटम को फोल्ड, तो इसको हमें लेना है और ये जो हमने दोनों साइड कट लगाए थे, इन कट्स को मिलाते हुए इस तरह से आधे इंच मार्जिन अंदर करते जाना है और यहाँ से इसको फोल्ड कर देना है। ऐसे ही हमें इस साइड वाला भी करना है। ये कट, ये वाला कट और ये वाला कट, इन सभी कट्स को इस तरह से मिलाते जाएंगे और इसको हम यहाँ से फोल्ड करेंगे। यहीं से इसको घुमा देना है और एक बूट की सिलाई लगाना है इसमें। दोनों बॉटम को फोल्ड करने के बाद इसको हमें इस तरह से मिला देना है, इसको यहाँ से।
तो इन दोनों को यहाँ से मिलाने के बाद हमें यहाँ से स्टार्ट करना है। आधे इंच का दबाव लेते हुए सिलाई में यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक डबल सिलाई लगाकर इसकी हम फिटिंग कर देंगे। आधे इंच का मार्जिन लेते हुए हमने इसमें सिलाई लगा दी है और इसी के साथ हमारी पूरी पैंट, ट्राउज़र पैंट बन के रेडी हो गई है। और ये देखिए इसका लुक आया है कुछ इस टाइप का। तो इसी के साथ हमारी ट्राउज़र पैंट बन चुकी है। अब मैं आपको इसको वेयर करके दिखाती हूँ ये कैसी लग रही है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने अपनी इस वाली ट्राउज़र पैंट को वेयर कर लिया है और आई होप आप सभी बिगनर्स को ये स्ट्रेट ट्राउज़र पैंट अपने अपने नाप से बनाना आ गया होगा। अगर आपको ये अच्छी लग रही है और अच्छे से समझ आ गया है कि आपको इसको किस तरीके से बनाना है, तो जल्दी जल्दी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग चीज़ें हम लोग आपके लिए लाते रहते हैं। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।